नमस्कार, आप देख रहे हैं Doctor Saheb, आपके साथ मैं हूं मुस्कान। दर्शकों, आज समाज में इतना ज़्यादा क्राइम बढ़ रहा है, इसका कहीं ना कहीं एक मुख्य कारण है मानसिक रोग, और इसी पे आज हम बात करेंगे और जानेंगे, तमाम जानकारी लेंगे। आपको बता दें कि इसी पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है Dr. Rajesh Kumar. आपको बता दूं कि ये प्रोफेसर एंड हेड है साइकेट्री डिपार्टमेंट में, IGIMS में कार्यरत है। सर नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार, thank you.
Sir, आपसे जानना चाहेंगे कि आज समाज में अगर इतना ज़्यादा क्राइम बढ़ रहा है तो इसका कहीं ना कहीं एक कारण हो सकता है मानसिक रोग, इस पे आप क्या कहना चाहेंगे?
ये बहुत ही प्रासंगिक सवाल है आपका। अगर मैं बताऊं कि क्राइम और Mental Illness का काफ़ी डायरेक्ट इनडायरेक्ट रिलेशन दोनों हैं, क्योंकि क्राइम इन्वॉल्व्स ह्यूमन बिहेवियर और ह्यूमन बिहेवियर जब भी हम बात करते हैं तो कहीं ना कहीं ह्यूमन बिहेवियर में you know कि there are good behaviour and bad behaviour. तो क्राइम और mental illness they go hand in hand. अब जहाँ तक बात है कि क्राइम सिर्फ क्या ह्यूमन बिहेवियर की वजह से है, शायद सिर्फ आप ह्यूमन बिहेवियर को ब्लेम नहीं कर सकते हैं। There are lot of social happenings also, your social environment also, क्योंकि कहीं ना कहीं कोई व्यक्ति अगर क्राइम करता है तो out of frustration, out of you can say deprivation, तो क्राइम हम लोग कह सकते हैं कि it's a by product of social change, social milieu and human behaviour.
तो क्या लगता है कि अगर क्राइम को हमें रोकना है, और ख़ासकर देखा जाता है कि आज युवाओं में भी काफ़ी ज़्यादा क्राइम देखा जा रहा है, आज बहुत से ऐसे युवा हैं जो क्राइम कर रहे हैं, इसका कारण क्या हो सकता है?
क्राइम, जैसा आपने जो पहला सवाल पूछा था कि क्राइम is all pervasive, ऐसा कोई समाज नहीं है जहाँ क्राइम नहीं होता है और ऐसा कोई वर्ग नहीं है जहाँ क्राइम लोग नहीं करते हैं। और हम जहाँ तक करें बच्चे, युवा, वृद्ध, तो ये ज़्यादातर युवा वर्ग में देखा जाता है, क्योंकि युवा वर्ग के अंदर जो एक फिजिकल पोटेंशियल होता है to commit crime and that mental ability to commit crime is much much higher. Mostly आप देखेंगे बच्चे जो होते हैं, जो 7-8 साल से छोटे बच्चे होते हैं, मोस्टली 12 से 18 के बीच में, जो हम लोग कहते हैं जुवेनाइल। और आपने देखा होगा कि आजकल सबसे ज़्यादा जो क्राइम जुवेनाइल ऑफेंडर्स जो 12 से 18 के बीच के बच्चे हैं वो सबसे ज़्यादा क्राइम कर रहे हैं। एडल्ट तो करते ही हैं, लेकिन जो चिंतनीय विषय है कि जो 12 से 18 का एज ग्रुप है वो गंभीर क्राइम करने लगा है। तो हमें इस पे सोचना पड़ेगा कि आखिर इसकी क्या वजहें हैं, सोशल रीजन क्या है, साइकोलॉजिकल रीजन क्या है और बायोलॉजिकल रीजन्स क्या है इसके।
जी, अगर हम उपाय के बारे में बात करें तो अगर कोई Mental Illness से जूझ रहा है तो उन्हें इसके लिए क्या कुछ उपाय हैं, उन्हें क्या कुछ करना चाहिए, इस बारे में कुछ बताएं।
क्राइम को सिर्फ और सिर्फ Mental Illness से नहीं जोड़िएगा। यहाँ पे हमें देखना पड़ेगा कि उस बच्चे की जो परवरिश हुई है, जो उसने जो समाज में जो उसकी परवरिश हुई है, जो उसने माँ बाप से संस्कार सीखे हैं, जो अपने आसपास के बच्चों से जो उसने सीखा है, जिसको कहते हैं पीयर इन्फ्लुएंस। और आप देख सकते हैं कि आजकल के बच्चे बहुत जल्दी सोशल मीडिया से एक्सपोज्ड हैं, इंटरनेट पे बहुत सारी चीज़ें जो देखते हैं जिसमें काफ़ी वायलेंस होता है। They also play violence video game. तो वायलेंस जो वो देखते हैं सोशल मीडिया पे, वो कहीं ना कहीं उसको फिर रिप्लिकेट करना चाहते हैं, उसको एक्ट करना चाहते हैं। और कहीं ना कहीं वो चीज़ सोशल मीडिया का इन्फ्लुएंस, समाज का इन्फ्लुएंस, दोस्तों का इन्फ्लुएंस, और कहीं ना कहीं उनके अंदर एक किक होता है to do something new, to do something novel, just to have pleasure without thinking कि उसका आउटकम क्या होगा। तो क्योंकि इन बच्चों में जो एक मैच्योरिटी होती है कि अपने एक्ट को हम ये समझ पाएँ कि ये सही है या गलत, ये इन बच्चों में पूरी तरह डेवलप नहीं होती है।
और कहीं ना कहीं क्या आपको लगता है कि सोशल मीडिया जो है, आज सोशल मीडिया हर कोई, हर वर्ग के लोग सोशल मीडिया पे हैं। अगर हम बात युवाओं की करें तो आज हर घर में हर बच्चा बच्चा सोशल मीडिया पे है। तो क्या लगता है सोशल मीडिया भी एक कारण हो सकता है इसके लिए, Mental Illness की अगर हम बात करें, Mental Illness बढ़ने का?
बिल्कुल, क्योंकि आजकल अगर सबसे ज़्यादा कोई चीज़ किसी को इन्फ्लुएंस कर रही है वो सोशल मीडिया है। पहले हम लोग मानते थे कि भाई movie, print media, electronic media, लेकिन इन सब चीज़ों से आगे बढ़कर अब सोशल मीडिया, क्योंकि आज हर व्यक्ति के पास अमूमन स्मार्टफोन है और हर व्यक्ति स्मार्टफोन का यूज फॉर गुड और फॉर बैड कर रहा है। सोशल मीडिया में जो चीज़ें दिखती हैं, जैसे आज के आप कल सुबह सुबह आपके पास बहुत सारे फॉरवर्डेड मैसेज भी आते होंगे, और वो मैसेज कहीं ना कहीं आपको प्रेरित करते हैं कि भाई आप उनको देखते हैं, फिर आप उसको समझने की कोशिश करते हैं। लेकिन जो युवा वर्ग है, युवा वर्ग के अंदर जजमेंट कैपेसिटी बहुत लिमिटेड होती है, तो वो लोग मोस्टली सोशल मीडिया के सारे मैसेज को एज it is सोचते हैं और वैसे ही समझते हैं और उस पर कोशिश करते हैं कि उस पर एक्ट करें। आपको पता होगा बहुत सारे वीडियो गेम्स हैं जिसके अंदर बहुत वायलेंट कंटेंट है। पबजी आपको याद होगा, पबजी गेम के ऊपर सरकार ने बैन लगाना पड़ा, कई बच्चों ने आत्महत्या की, बच्चे बहुत एग्रेसिव हो गए। और ख़ासकर कोविड जब 2020 में आया तो बच्चों की सारी चीज़ें ऑनलाइन हो गई, तो उनके ऊपर फिर ताकि उनको मोबाइल का एक्सेस बहुत ईजिली हो गया, तो भाई 3-4 घंटे क्लास हुई, उसके बाद वो फिर वो अपनी इंटरनेट की दुनिया में व्यस्त थे। तो ये भी हमने देखा है कि कोविड के बाद बच्चों में सोशल मीडिया का एडिक्शन या सोशल मीडिया देखने की जो टाइम लिमिट थी वो काफ़ी बढ़ी और उसका कहीं ना कहीं मानसिक और सामाजिक दुष्परिणाम काफ़ी दिख रहा है।
सर बहुत बहुत शुक्रिया ये तमाम जानकारी देने के लिए। हमारे जो दर्शक हैं उनके लिए जो जितनी भी जानकारी है बहुत ही लाभदायक रही। बहुत बहुत शुक्रिया इसके लिए आपका।
Thank you, धन्यवाद।
तो दर्शकों, आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर ले, साथ ही हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।